कि महा पुरान में बहुत सुंदर बात कहिए वहाराज मानलो तुम किसी कारे के ली जा रहे हो कि पांच बार छे बार तुम कारे के लिए होकर आगे कि या किसी से अपना पैसा लेना है और तुम उसको पास 50 बार होकर आगए हो भईाजा पैसे तब देगा यह किसी कारे के लिए जा रहे हो वो कारे नहीं हो रहा पचास बार उकर अगर वो काम नहीं हो रहा है शियो महापुरान करती है लाल चंदन कौन सा चंदन लाल चंदन को अच्छा गिसो और गिस कर तैयार करकर बेल पत्री के यह दोने भाग है अगर किसी से आपको पैसा लेना है वो नहीं दे रहा या कोई काम है या जौब है या नोकरी है या उसके लिए या कोई विद्याद्यन का कोई कारे है कोई स्कूल में पढ़ाई कर रहे और वो कारे नहीं हो रहा पांच बार छे बार करके देख लिया नहीं हो रहा तो यह दोनों पत्तियों पर लाल चंदन लगा लाल चंदन लगाने का मतलब यह नहीं कि जरासी तुम बिंदी लगा तो ल अच्छे से फेरना है कि उसलाल चंदन को लगा लिए और महाराज बीच की पत्ती में थोड़ा सा घरत घरत मतलब गाय का घी गवमाता के दूद से माखन से निर्मित उस घी को बीच की पत्ती में थोड़ा सा लगा लीजिए और जो अशुक सुन्दरी वाली जगह जानते हो ना आप लोग अशुक सुन्दरी की जगह आपको पहले भी कठा में कहां समझ लीजिए यह शिवलिंग है यह जलाधारी पर रखा हुआ है यह गोल जलाधारी है यहां से पानी नीचे गिरता है ठीक है ऐसी होता ने शिवलिंग जैसे यह जो गोल जलाधारी है यह म भाग गणेजी का स्थान लेट भाग छे गणे छे कार्तिके शडानंद कार्तिके का स्थान जहां शिवलिंग का जहां पानी जाता है उसके बीच में एक मोटी सी लाइन होती है वो शंकर भगवान की सबसे छोटी लड़की जिसका नाम अशुक सुन्दरी है उसका स्थान प्रदोष के दिन या सोंबार के दिन आप घी वाली बेल पत्र को अशुक सुन्दरी वाली जगा पर रखकर यह जो चंदन लगी हुई बेल पत्र है इसका मुख एसा सीधा की सीधा रखो तो गणेजी की और हो जाएगा शडानंद कार्तिके की और हो जाएगा अपनी काम सुक जाएऽ थिफ्कर लेना या जो कार्यप्र निहां नहीं निकल रहा बहुत प्रयास कर लिया कि अधालत में पंचास बार हो यह काम नहीं हो रहा तब इस बेल पत्र का प्रयोग करना बाबा से भिंति करना और बिंति करका बापी सजाना केवल दो प्रदोष या 2 सूंब कर लीजिए बाबाब की मनों खामना पूर्ण कर देगा उस बेल पत्र का सुक्ष प्राप्त होगे